अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, I hope you are doing fine and shine. तो आज हम न्यू रेसिपीज़ के साथ मौजूद हैं और आज जो है मैं आपको बताऊंगी कि हम शकरकंदी को जो है वो दूसरे तरीके से किस तरह से मतलब पका सकते हैं। शकरकंदी को अमूमन जो है वो हम बॉयल करके जो है वो कुक करते हैं, लेकिन हम यहाँ पर शकरकंदी को जो है वो बॉयल करके कुक नहीं करेंगे। हम इन SWEET POTATOES को जो है वो पहले वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद जो है हम इसको अपने एक तवा ले लेंगे, कोई भी पुराना सा। हमने यहाँ पर जो है वो SWEET POTATOES को जो है वो वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद जो है हम इसको अभी, अभी हमने फ्लेम जो है वो ऑन नहीं किया है, फ्लेम ऑफ होगा। देन हम इसको वॉश करने के बाद इस पर हल्का सा जो है वो ऑयल लगा देंगे। ऑयल लगाने के बाद जो है हम अपना फ्लेम ऑन करेंगे और इसको जो है वो ढक के पकाएंगे। चाहूँगी कि आप ये रेसिपी जो है इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये बहुत यम्मी बनती है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत, समझेंगे बहुत मीठी बनती है और बहुत अच्छी बनती है। हर कोई जो है वो बॉयल SWEET POTATOES नहीं खाता, तो प्लीज़ ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हम अपना फ्लेम जो है वो नॉर्मल रखेंगे, ना ज़्यादा तेज़ ना ज़्यादा कम। उसके बाद जो है हम इनको रख देंगे। अब जो है हम इसको जो है वो कवर कर देंगे। हमने अपने SWEET POTATOES को जो है वो कवर कर दिया है और फ्लेम हमारा जो है वो ना ज़्यादा कम है और ना ज़्यादा हाई, नॉर्मल फ्लेम है। देन जो है हम इसको अब चेक करेंगे टेन टू ट्वेंटी मिनट्स के बाद। फाइव टू टेन मिनट्स हो चुके हैं। अब हम जो है इसकी साइड जो है वो चेंज करेंगे। जो है वो हमने मज़ीद जो है वो कवर कर दिया है। अब हम जो है इसको टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के बाद चेक करेंगे। फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं। अब हम चेक करते हैं हमारे SWEET POTATOES जो हैं वो सॉफ्ट हो गए हैं या नहीं। वाह, हमारे SWEET POTATOES जो हैं वो कुक हो गए हैं। SWEET POTATOES जो हैं वो हमारे कुक हो गए हैं। अब हम अपने फ्लेम को ऑफ कर देंगे। देन हम इसको पील ऑफ कर देंगे।
अब हम इस तरह से जो है वो शकरकंदी को जो है वो पील ऑफ कर लेंगे। देन हम इसको सर्व करेंगे चाट मसाले नींबू के साथ, जिस तरह से भी आप लोगों को पसंद है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को ये रेसिपी जो है वो पसंद आई होगी और प्लीज़ इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने रिव्यूज़ देना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।